हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से, पिछले पांच सात दिन से लगातार बच्चों के मैसेज मेरे पास आ रहे हैं व्हाट्सएप पे कि delhi police constable की वैकेंसी इस साल आएगी कि नहीं आएगी, और आएगी तो कितने पदों पे आएगी, और क्या हम अभी तैयारी शुरू कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। बहुत सारे बच्चे मुझसे इंक्वायरी कर रहे हैं कि हम आपकी अकेडमी आना चाहते हैं, Delhi Police की तैयारी करना चाहते हैं। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या वैकेंसी रियल में आने वाली है, और आने वाली है तो कब तक आएगी। और जो आप YouTube पे काफी अभी पांच सात दिन से फिर से एक माहौल सा बन रहा है, आप वीडियो देख रहे होंगे बार बार कि भैया नौ हजार से ज्यादा पदों पे वैकेंसी आने वाली है, तो वो भी हम यहाँ पे क्लेरिफाई करेंगे कि क्या इतने बड़े पदों पर, इतने ज्यादा पदों पे वैकेंसी आएगी या इसके पीछे की सच्चाई कुछ और है। तो आप जानने के लिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, और किसी प्रकार की latest news update, result, notification को पाने के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो delhi police constable के बारे में हम बात करते हैं। तो आपको पता है कि उन्नीस फरवरी को एक आरटीआई रिप्लाई आया था Delhi Police की तरफ से, जिसमें उस उन्होंने वैकेंसी की डिटेल बताई थी, ठीक है। और उनमें उन्होंने बताया कि ये हमारे पास पोस्ट हैं जो कि खाली हैं। जैसे एसीपी की वैकेंसियां यहाँ पे एक सौ अस्सी है, इंस्पेक्टर की उनतीस पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर की नौ सौ तिरसठ है, एएसआई की तेरह सौ बीस है, हेड कांस्टेबल की बारह सौ एक और कांस्टेबल की नौ हजार चार सौ पैंसठ वैकेंसियां खाली है। अब आपको लग रहा होगा कि क्या नौ हजार चार सौ पैंसठ पदों पे वैकेंसी आएगी? नहीं, इसके पीछे की सच्चाई क्या है वो हम आपको आगे बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि delhi Police Constable का पिछला नोटिफिकेशन कब आया था। तो आप यहां पे देखिए, Delhi Police दो हज़ार तेईस की वैकेंसी है एक सितंबर दो हज़ार तेईस को, ठीक है, यानी हाफ ईयर के बाद। बात आ रही समझ में? एक सितंबर दो हज़ार तेईस को नोटिफिकेशन आया, तीस सितंबर तक आपने फॉर्म भरा, और इसका जो पेपर है तीन दिसंबर से लेके, सॉरी तीन अक्टूबर से लेके और चार, यहां पे आपको पता है कि दिसंबर तक आपका पेपर चला था। हालांकि विंडो ये एप्लीकेशन करेक्शन का है, शेड्यूल ऑफ कंप्यूटर एग्जाम ये दिसंबर दो हज़ार तेईस में तीन दिसंबर को आखिरी शिफ्ट का पेपर हुआ। और ये भर्ती इतनी फास्ट तरीके से करवाई गई कि तीन दिसंबर को आखिरी शिफ्ट का पेपर हुआ, इकतीस दिसंबर को रिजल्ट आ गया था, और तेरह जनवरी से, हाँ जी, इकतीस दिसंबर को रिजल्ट आया और तेरह जनवरी से फिजिकल स्टार्ट करवा दिए गए थे। नवासी हजार से ज्यादा बच्चों को पास किया गया रिटन एग्जाम में, लेकिन नवासी हजार में से सिर्फ बारह से पंद्रह परसेंट ही बच्चे, यानी लगभग आठ से नौ हजार बच्चे ही फिजिकल क्वालिफाई कर पाए थे। क्योंकि इसके पीछे कारण है कि बच्चों को ये भनक तक नहीं लगी कि इतनी जल्दी फिजिकल करवा लिया जाएगा। और ये तो शुक्र मानी कि 13 जनवरी से फिजिकल हुआ, नहीं तो दिल्ली पुलिस ने एक शेड्यूल जारी किया था कि 22 दिसंबर से ही फिजिकल करवा देंगे हम, ठीक है। लेकिन कैंडिडेट ज्यादा होने की वजह से रिजल्ट में थोड़ा सा डिले हुआ, जिसकी वजह से फिजिकल को भी थोड़ा सा पोस्टपोन करना पड़ा। और जो फिजिकल 22-23 दिसंबर से स्टार्ट होना था, हाँ जी 3 दिसंबर को आखिरी शिफ्ट का पेपर हुआ, 22-23 को फिजिकल होना था। दिल्ली पुलिस ने कैलेंडर जारी कर दिया था पूरा का पूरा कि इस दिन रिजल्ट आएगा, इस दिन हम एडमिट कार्ड जारी करेंगे, इस दिन आपका फिजिकल करवाया जाएगा, ये डे हमारे पास रिजर्व रहेंगे, पूरा कैलेंडर जारी कर दिया था। लेकिन रिजल्ट में डिले होने की वजह से जो फिजिकल 22-23 दिसंबर को होना था वो 13 जनवरी से स्टार्ट हुआ और रिजल्ट आए 31 दिसंबर को। नहीं, रिजल्ट जिस बच्चे को ये कंफ्यूजन था कि मेरा फिजिकल हो, मतलब मेरा रिटन एग्जाम पास होगा कि नहीं होगा, उसके लिए तो सबसे बड़ी विडंबना है कि वो फिजिकल की तैयारी करे कि नहीं करे। अच्छा जी, 31 दिसंबर को रिजल्ट आया, उसमें नाम है लिस्ट का, बचे हैं 13 दिन, कैसे करेंगे तैयारी, है ना। तो बहुत ही फास्ट मोड पे उस भर्ती को कंप्लीट करवाया गया क्योंकि वैकेंसियों की सख्त आवश्यकता थी। 7547 पदों पे भर्ती हुई थी, आपको पता है, जिसमें से 6996, 6000, अगर एग्जैक्ट डाटा आपको बताऊं, 6976 पदों पे वैकेंसियां फिलफुल हो चुकी हैं। कुछ बच्चों को विद हेल्ड रखा गया है तो उनको बाद में ज्वाइनिंग करवा दी जाएगी, ठीक है। तो लगभग लगभग 7200 के आसपास, 7200 के आसपास ये वैकेंसियां कंप्लीट हो जाएंगी, ठीक है जी। अगर दिल्ली पुलिस में हम बात करें एग्जाम पैटर्न की, अगर कोई नया बच्चा है जो जानना चाहता है तो भैया यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो होती है सिर्फ 12वीं पास होती है, ठीक है। अगर मैं एज लिमिट की बात करूं तो यहाँ पे 18 से 25 साल आपकी उम्र होनी चाहिए जनरल कैटेगरी में। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो 3 साल की छूट मिल जाती है, ठीक है। और अगर आप एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो आप 30 साल तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो अगर कोई नया बच्चा है जो दिल्ली पुलिस का ड्रीम लेके चल रहा है तो आप तैयारी शुरू कर सकते हो, ठीक है। 12वीं पास आपका होना जरूरी है, 18 से 25 साल आपकी जनरल कैटेगरी में उम्र होनी चाहिए। और एज कब से काउंट होती है, अगर मान लीजिए इसी साल ही भर्ती आती है, वो हम आपको आगे बताएंगे, तो 1 जून से काउंट होगी। अगर मान लीजिए अगले साल ही वैकेंसी आती है जून से पहले, तो 1 जनवरी से काउंट होती है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है जी, सबसे पहले आपका सीबीटी होता है जिसमें 4 सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। जीके जीएस आपका 50 क्वेश्चन 50 नंबर, रीजनिंग 25 क्वेश्चन, मैथ 15 क्वेश्चन और कंप्यूटर 10 नंबर। तो कुल मिला के आप यहाँ पे देखोगे 100 क्वेश्चन आते हैं, 100 नंबर का पेपर होता है और 90 मिनट का टाइम मिलता है। 0.25% यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती है दोस्तों।
जो बच्चे यहाँ पे फिजिकल में सॉरी रिटन एग्जाम में बैठते हैं उनका 12 गुना, वैकेंसी का 12 गुना बच्चों को बुलाया जाता है फिजिकल के लिए। अब फिजिकल थोड़ा सा टफ है, यहाँ पे आपको 1600 मीटर दौड़ना होगा 6 मिनट में अगर आप मेल हैं। 14 फुट आपको यहाँ पे लॉन्ग जंप है और लगभग पौने चार फुट आपका हाई जंप यहाँ पे हो जाता है। फीमेल के लिए भी 1600 मीटर है, उसमें टाइमिंग थोड़ा सा कम है। अब बात कर लेते हैं आपके इस आरटीआई रिप्लाई की और कितनी वैकेंसी आएंगी, कब तक आएंगी इस पर दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप ये देखिए कि ये जो आरटीआई रिप्लाई हुआ है ये आया है फरवरी में, ठीक है, फरवरी अभी चल रहा है आपका, लगभग मई खत्म होने को आया है। और इसमें जो वैकेंसियां बताई हैं ये बताई है अकॉर्डिंग टू 23 जनवरी 2024, ठीक है दोस्तों, यानी 23 जनवरी 2024 तक, मेरे ख्याल से 23 जनवरी नहीं 19 जनवरी को तो रिजल्ट ही आ गया था, ठीक है। ये है मेरे ख्याल से 16 या 17 जनवरी का, मतलब 16 या 17 जनवरी 2024 तक ये वैकेंसी है और 19 जनवरी को मेरे ख्याल से रिजल्ट आया था Delhi Police Constable का। 13 फिजिकल हुआ था, 24 जनवरी को फिजिकल आ गया, मतलब फाइनल लिस्ट आ गई थी, ठीक है। तो एग्जैक्ट मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन ये जो आरटीआई जो रिप्लाई है ये आपका जो Delhi Police का रिजल्ट आया उससे जस्ट 2-3 दिन पहले का है, एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं है, ठीक है। तो आप एक चीज बताइए, 9465 जो ये वैकेंसियां हैं कांस्टेबल की, ये तो रिजल्ट से पहले की हैं, तो इसमें से लगभग 6976 तो यहां पे भर जा चुकी हैं, तो लगभग लगभग चौबीस सौ नवासी या 2490 वैकेंसियां यहां से वैकेंसी बचती हैं। लेकिन 6976 इतनी ही वैकेंसियां नहीं भरी जाएंगी, अभी और बच्चे यहाँ पे जो विद हेल्ड वाले हैं तो वो भी यहाँ पे ज्वाइनिंग करेंगे, तो ये वैकेंसियां और कम हो जाएंगी। 100-200 बच्चे कम से कम 200-300 बच्चे और ज्वाइन करेंगे, तो 7200 के आसपास बच्चे ज्वाइनिंग कर जाएंगे। तो लगभग इनमें से 7547 वैकेंसी थी, 200 वैकेंसी खाली रहेंगी, तो लगभग आप कह सकते हो कि 2100-2200 के आसपास ये वैकेंसी अभी खाली है, ठीक है। तो पहली चीज, ये जो वैकेंसियां दिखाई हैं ये वैकेंसियां आपके रिजल्ट से पहले की थी। मेरे ख्याल से 19 जनवरी को आरटीआई रिप्लाई आया है और 23 या 24 जनवरी को रिजल्ट आया था, ठीक है। तो 9465 में से आप मान के चल सकते हो कि लगभग लगभग 7000 तो भरी जा चुकी है, बचे कितनी जी? 2400 वैकेंसी, ठीक है। अब वैकेंसी कब तक आएगी? बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि जब हम फिजिकल करने गए तो वहां पे हर कोई ये कह रहा था कि भैया निराश मत हो, नई वैकेंसी बहुत जल्दी आने वाली है, नई वैकेंसी बहुत जल्दी आने वाली है, निराश मत हो, बहुत जल्दी आने वाली है। आपने देखा होगा। लेकिन वो एक उनकी प्रक्रिया होती है कि जब कोई बच्चा फिजिकल में, एक तो बच्चे फिजिकल में ज्यादा फेल हो रहे थे, ठीक है, नवासी हजार में से केवल दस हजार भी बच्चे फिजिकल पास नहीं कर पाए। तो वो एक सांत्वना दे रहे थे कि भैया निराश मत हो, अगली वैकेंसी आने वाली है, आप तैयारी करो, मौका फिर मिलेगा। सिंपल सी बात है। दूसरा ये है कि अभी जो ये वैकेंसी आप देखोगे लगभग चौबीस सौ वैकेंसी खाली है, ये वैकेंसी जनवरी के अकॉर्डिंग है। लेकिन जब Delhi Police का नया फाइनेंशियल ईयर से अभी चल रहा है तो नए नए कर्मचारी, जो पुराने कर्मचारी होंगे वो रिटायर हो जाएंगे, जो नए कांस्टेबल हैं उनको मान लीजिए इनका एलिजिबिलिटी हो चुकी है, उनको प्रमोशन मिलेगा, वो हेड कांस्टेबल बन जाएंगे, हेड कांस्टेबल एएसआई बन जाएगा, एएसआई सब इंस्पेक्टर बन जाएगा, एसआई इंस्पेक्टर बन जाएगा। इस प्रकार से भी प्रमोशन चलेंगे। प्रमोशन चलेंगे तो जो सबसे नीचे कांस्टेबल है उसकी वैकेंसियां खाली हो जाएंगी, बहुत सारे लोग रिटायर चले जाएंगे। बात आ रही समझ में? रिटायर जाएंगे तभी प्रमोशन होगा, नहीं तो नहीं होता है। तो कहने का मतलब यह है कि अभी अगस्त सितंबर तक लगभग दो से ढाई हजार वैकेंसियां और खाली हो जाएंगी Delhi Police के अकॉर्डिंग। ठीक है दोस्तों, तो यहां पे अगर मैं बात करूं कि टोटल पोस्ट कितनी आने वाली है, है ना, अगर किसी के दिमाग में है कि कितनी वैकेंसी आने वाली है, तो लगभग लगभग पैंतालीस सौ से लेके छियालीस सौ वैकेंसियां आपको देखने को मिलेंगी। अब उतनी वैकेंसियां नहीं आएंगी, सात हजार आएंगी, छह हजार आएंगी, नहीं, पांच हजार आठ सौ छियालीस पदों पे एक वैकेंसी हो चुकी है, दूसरा सात हजार पांच सौ सैंतालीस पदों पे भर्ती हो चुकी है, अब उतनी वैकेंसियां नहीं मिलेंगी। ठीक है दोस्तों, तो वैकेंसी आपको लगभग लगभग चौवालीस सौ नवासी, चौवालीस सौ नब्बे या लगभग पैंतालीस सौ या मैक्सिमम छियालीस सौ वैकेंसी मिलेंगी, इससे ज्यादा नहीं मिलेगी। ठीक है दोस्तों, अब वैकेंसी कब तक, सबसे बड़ा सवाल यही है कि वैकेंसी कब तक दोस्तों। तो आपको एक बताना चाहूंगा कि Delhi Police में ना एक वैकेंसी आनी थी जिसका नाम है एमटीएस, और पोस्ट उस समय थे आठ सौ अट्ठासी, और इसका नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है। यानी Delhi Police अभी रिक्रूटमेंट के मूड में नहीं है, अभी उनको ये आवश्यकता नहीं है। ठीक है, दूसरा यह है कि एसएससी ने भी अपने कैलेंडर में अभी मेंशन नहीं किया है, अभी बहुत सारी अन्य वैकेंसियां चली हुई है। Delhi Police कभी भी चौबीस सौ पदों के लिए पहले निकालती थी, दो हज़ार दस से पहले इतनी वैकेंसी आती थी भैया, चौबीस सौ, तीन हजार, फिर पैंतालीस सौ आई, फिर छह हजार आई, है ना। उस समय लगातार चार भर्तियां हुई थी दोस्तों। राष्ट्रमंडल खेल भारत में हुए थे दो हज़ार दस में, उस समय चार से पांच भर्तियां लगातार करवाई गई थी। और उसके बाद ये पहला मौका है कि दो वैकेंसियां बैक टू बैक आपको करवा दी, पांच हजार आठ सौ छियालीस, फिर उसके बाद सात हजार पांच सौ सैंतालीस। ठीक है, अब ऐसा नहीं होगा, अब चलेगी वैकेंसी होंगी तो रिक्रूटमेंट आएगा। अभी दो तीन साल आपको वेट करना पड़ेगा इस प्रकार की बम्पर वैकेंसियों के लिए। लेकिन ये जो वैकेंसी है पैंतालीस सौ वाली जो मैं बता रहा हूं, ये कब तक आएगी? तो अगर कोई ये कह रहा है कि इसी साल आ जाएगी, है ना, इसी साल अगर कोई कह रहा है कि भैया दो हज़ार चौबीस में ही आ जाएगी, तो आप मान के चले कि स्पष्ट रूप से वो गलत कह रहा है, नहीं आएगी।
ठीक है, अभी इस साल कोई भर्ती दिल्ली पुलिस की नहीं आने वाली है सिवाय एमटीएस के। एमटीएस के आ चुकी है, आ सकती है, ठीक है। अभी एसएससी का कैलेंडर जारी होगा जून के बाद 2025 का, तो उसमें आपको ये मेंशन मिलेगा कि दिल्ली पुलिस की वैकेंसी कब आएगी। तो ये जो वैकेंसी है दोस्तों, ये आपको 2025 में देखने को मिलेंगी। 2024 में दोस्तों 99% चांस है कि नहीं आएगी, ठीक है। और साल के आखिरी में नोटिफिकेशन आना मुश्किल लग रहा है, ठीक है। तो ये वैकेंसियां अगले साल आपको फर्स्ट क्वार्टर में आपको मिल जाएगी, फरवरी के आसपास आपको ये वैकेंसियां डेफिनेट रूप से मिल जाएंगी। तो इसी साल तो ये वैकेंसी आने वाली नहीं है। अभी आपके सामने अगर आप एलिजिबल हैं तो आरपीएफ कांस्टेबल का आपने फॉर्म भरा होगा, उसकी तैयारी करो, मेहनत करो, नौकरी लेके जाओ। दिल्ली पुलिस के चक्कर में बैठे नहीं रहना है, ठीक है। मेरे साथ बहुत सारे ऐसे लोग थे, बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूं जिनका ड्रीम है दिल्ली पुलिस, और दिल्ली पुलिस के चक्कर में किसी और एग्जाम की वो तैयारी नहीं करते हैं। दिल्ली पुलिस का एग्जाम गलती से क्वालिफाई नहीं होता या किस्मत खराब कह लो, और वो बैठे हुए हैं अभी तक। उससे अच्छा है कि जो वैकेंसी आपके हाथ में पहले उसको लीजिए, वहां से भी आप तैयारी कर सकते हो। और भविष्य में अगर आपको ऐसा लगता है कि दिल्ली पुलिस की बढ़िया जॉब है, दिल्ली पुलिस में जाना है, तो आप दिल्ली पुलिस में आ सकते हो, लेकिन अभी जरूरत है आपको सरकारी नौकरी की, ठीक है। अभी दिल्ली पुलिस की वैकेंसी इस साल आएगी नहीं, अगले साल ही वैकेंसी आने वाली। अभी आप बैठे रहोगे कि मेरे को तो लगना दिल्ली पुलिस में ही है, तो इससे बड़ी मूर्खता नहीं हो सकती, ठीक है। तो मैं तो यही कहना चाहूंगा, अभी कोई वैकेंसी नहीं है। और दूसरा, बार बार आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज करते हो कि हम अकेडमी आना चाहते हैं, अकेडमी आके क्या करोगे? अभी आपको घर पे अपने लाइब्रेरी ज्वाइन करो आसपास, वहीं से आप तैयारी करो। अभी वैकेंसी नहीं है दिल्ली पुलिस की, ठीक है। तो जबरदस्ती पैसा खर्च करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। घर से तैयारी करो, रूटीन में पढ़ते रहो, आरपीएफ की तैयारी करो, जीडी की वैकेंसी आने वाली एसएससी की वो तैयारी करो, CGL, CPO, CHSL, MTS SSC, Delhi police MTS की वैकेंसी आने वाली है, डीएसएसबी की वैकेंसी अभी निकली थी, तो बहुत सारी वैकेंसी निकली, उनकी तैयारी करो, है ना। वही मैथ रीजनिंग कंप्यूटर इसमें आएगा, वही मैथ रीजनिंग आप पढ़ रहे हो, तो तैयारी करते रहो। दिल्ली पुलिस की वैकेंसी इस साल नहीं आएगी, अगले साल फर्स्ट क्वार्टर में आ जाएगी। इंफॉर्मेशन मैं आपको दे दी है। टोटल पोस्ट लगभग चौवालीस सौ पैंतालीस सौ के आसपास मिलेंगी, इससे ज्यादा नहीं मिलेंगी। तो आप उसी हिसाब से अपनी तैयारी कीजिए। इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।